जैसे हिंदुस्तान के लोग डरते हैं महंगाई, करप्शन और स्कैम से वैसे यूरोप के लोगों में खौफ की वज़े है माफिया डॉन ओजो बचपन से ही ओजो पर पैसे कमाने का पागलपन सवार था लंडन स्टॉक मारकेट में मनी लॉंडरिंग करके कसीनो के धंदे में उतरा और यूरोप का नंबर वन कसीनो किंग बन गया ऐसा कोई काला धंदा नहीं जो ओजो सफाई से ना करता हो बस इतने साल यूरोप रहकर भी अंग्रेजी सफाई से नहीं बोल पाया यूरोप में रहकर भी हिंदुस्तान उसके दिल में बसता है पर ओजो के भाई क्रिश ने वेस्टन कल्चर में अंग्रेजों को भी पीछे छोड़ दिया है यह है ओजो की दबंग मा मीठी माई जो अपने बेटे की आर्ती उतार कर उसे क्राइम के अखाडे में भेशती है सुर्य है यह वो आदमी जिसने हमारा गेम प्लान पता करके एक लाख यूरो लूटा है लूटा नहीं है जीता है मैंने ओजो के सावने बीग आवाज में टॉकिंग तो ओजो उसका आवाज पैकिंग मेरा कसिनो में पीपल मनीज हारने के लिए आता है हमको बेकर बनाने के लिए नहीं मेरे आदमी ने टंकी जिप खोल के टिप दी होगी उसका नाम टेल और सर पे लगा टेल बता दूँगा तो मुझे छोड़ देंगे ना यह प्रामिस है ओजो का आपके ट्रांसलेटर नहीं अरे गुगली ट्रांसलेटर तुझसे इंग्लिश ट्यूशन लेके कुछ प्राफिट नहीं हुआ तुझे कॉल सेंटर से मैंने पुलिंग लेकिन मैं राइट हैंड इस अभी तक टाइट इन इंग्लिश मेरा ट्रांसलेटर होके तुमने मेरा ही गेम प्लैन किसी और को ट्रांसलेट कर दिया ना लेट जा मुझे लेट हो रहा है तो ही चंकी हाँ तो हिंदी में सिर्फ ओनली 36 लेटर्स फिर भी हम हिंदी लेंग्वेज एक्सपर्ट स्पीकर पर इंग्लिश में अउनली सिर्फ 26 लेटर्स फिर क्यों नहीं बनूँगा इंग्लिश पिकिंग मार्टर जल्दी कोई इंग्लिश टीचर का मैनेजमेंट करो आपने प्रामिस किया था आप मुझे छोड़ देंगे भाए नेमी जोजो थोड़ देता हूँ प्रामिस करता हूँ मैं जोजो मैंने मा से प्रामिसिंग की दूसरों को प्रामिस करके ब्रेकिंग अब मा का प्रामिस ब्रेकिंग तो उसका हार्ट ब्रेकिंग किसकी मौत बेल बजा रही है सलीम ने अगें चक्मा दिया वो तो हमेशा देता है सर अब सॉरी जो सच है वो तो सच है ये वाइरस एशिया के माफिया में शार्फ शुटर बनके इन हुआ और सबको नॉक आउट करके बन गया बड़ा गैंग्स्टर एशिया का किम लोगों से बार बार मिस्टेक हो जाती है लेकिन इसकी बुलेट कभी भी मिस्टेक नहीं करती माफिया की बुक में इसका कोई यूजर नेम नहीं क्योंकि ये हर डिल अलग-अलग नाम से करता है बट पूरी माफिया की अंडरवाइल दुनिया में ये सलीम नाम से फेमस है गन के साथ फन मेरा शौक नहीं पेशा है सलीम सारे आयाश पीपल बैंकॉक कमिंग इसलिए कसीनो जोपनिंग के सरकल में बैंकॉक के लैंड में लैंड होने वाला था सर, दस मिनिट में प्लेन बैंकॉक लैंड हो जाएगा जब मेरा प्लेन वहां लैंड होगा तो ओजो की एंट्री से पूरे अंडरवर्ड को पेन होगा बी अलर्ट, ओजो स् फ्लाइट विल बी लैंडिंग शॉटली है, हूँ आर यू? पूच के गलती किया तु, देगा तुने सवाल एक पुछा, अप उनने बंदुक से दो लोगों को टपका कर दो जवाब दिये क्या मांगता है तुम्हें, अप उनके एरिये में अप उनकी पॉमिशन के बिना उजो तो क्या, कोई भी धंदा नहीं कर सकता, उसे बोल हवा में प्लेन घुमा ले मैं तन मन और भरी गन से अपनी गैंग चलाता हूँ, दुश्मन सामने होता है तो उंगली चलती है, खोपड़ी नहीं, मेरे खौफ से डर भी कांपता है सर, हम अभी लांड नहीं कर सकते, रांवे पर कुछ प्रॉब्लम है तो प्लेन को हाइवे पर लांड करो, वैसे प्रॉब्लम का नाम क्या है? सर, उसका नाम सलीम है, पूरा एरपोर्ट उसके कंट्रोल में है सलीम, भले एरपोर्ट उसके कंट्रोल में है, लेकिन ओजो आउट अफ कंट्रोल है जब गीदर की डिद कमिंग तो वो शहर की तरफ रनिंग, मगर ये तो रनिंग रनिंग मौत के सामने कमिंग कैप्टन, सर, फ्लाइट को लैंड करो का खड़े, आ रहा होगी दर किसकी मा, किसकी मा बीदी दो, वैमर्व न को खर्यक्रिकर मग, मुझाळदा, या किस्तव फांक होगी, या वह 뭔, आज़ा किस्ति की अश्योट ऊभी, वैक्र वैकर रहा это वह कंँ प्रसीद फाहर हाल, वेत्स बहुत प्लाइब लिए क्या हुआ के ओजो का डायलोग उसी को रिटन जब नेक्स टाइम इदर लैंड करूंगा तो तेरी डेड़ बॉड़ी पर करूंगा ओजो स्टाइल अवान दे डू और डाइप पुराना स्टाइल है डूएट नाओ बट डून डाइए यह सलीम भाई का स्टाइल यह सलीम की चिलम बना क के पी जाओंगा बिना स्मोक के वहां ओजो सलीम के खून का प्यासा था सलीम माफिया की दुनिया में तेजी से उपर चड़ रहा था मगर एक हसीना ने ब्रेक लगा दिया फर्स्ट टाइम आखों के गहराए मैक्सिको के शूट आउट इन समंदर में दिखी दूसरी बार दुबए के कारचेस के वक्त रास्ता पार करते करते सलीम के दिल के आर पार हो गए और तीसरी बार बैंकको के डूटी फ्री शॉप में जिसके बाद सलीम अपनी सारी डूटी जबुल गया एक्सक्यूज में ये मार्केट में आया है येस मैम क्या मैं कुछ रिकॉर्ड कर सकती हूँ शूँ मैम गुद मॉर्निंग जॉपलिकेट हाव यू जोंट बोरी मैं हमेशर तुमें अपने दिल में रखूंगी पपू लगता है आप उनको बार बार मिलाने में उपर वाले की मिली भगत है पहली बार मिला तो लगा के एक्सिडंट है दूसरी बार मिला तो लगा को इंसिडंस है तीसरी बार मिला तो लगता है कि अप उनके लिए यही लड़की एकदम पॉमनन्ट है प्रेडिट कार? या शूँ ओ, I have to go ओ, एक्स्क्यूज मी जैसे मच्छली बिना पानी के नहीं रह सकती जैसे बिना चिंगारी आग नहीं जल सकती जैसे बिना भवरे के कली नहीं खिल सकती वैसे ही, प्यार की इताली एक हाथ से नहीं बच सकती और प्यार की इसी कव्वाली को गुन-गुनाने मैं उसके पीछे इंडिया जा पहुँचा दी दी, इंडिया में आपका स्वागत है इंडिया के बारे में कुछ बताएए संधिया, इंडिया के बारे में और क्या बताऊं तुम्हें? इसलिए सभी सिंगर्स आजकल नाक से गाने लगे हैं तो अभी भी कौन सी देड हुई है? कोई अच्छा सिंगर ढून लीजिए यह तो कौन है अंकर? अब बीच में क्यों बैटा है वे हराम खोर? भटता है यह घुसा हूँ अबे लुखों अभी तो सिर्फ गाड़ी के पूर्जे ही उखाड़े हैं अगर एक कदम आगे बढ़ाया तो तुम्हारे भी स्पेर पार्ट सु खाड़ के रख दूँगा सटका मत, सटक ले अखिर तु है कोण? छे फे टाइट, बॉड़ी मेरे टाइट, दुश्मनों की कटे काइट, जब करू मैं फाइट टॉप तो बॉटम इंट्रोड़क्सान, मैं कहां से आया हूँ, मैं कौन हूँ, क्या मैं डॉन हूँ तु क्या यहां अप उनका इंटर्वियो लेने आया है, बिना नाम जाने नहीं पीटेगा तु साले मुझे पीटेगा अब लुक, यह लुक्खा बिना अपना नाम बता है, अब उनको काटने चला था, अब तु मुझे इसका नाम बता भाई को छोड़ने बना बहुत भारी पड़ेगा तेरको अब कहां से यह जंग वाली तलवार उठा कर लाया है, इससे तो लोकी भी नहीं कटेगी यह तो फड्रवार इसका अवार उल्ड़ 2 क्षिए। क्यों बें तू आधार काड़ ओफिसर है नहीं नहीं भाई शाने लड़कियों की इजट करना सीख यह बारूद है तोप सिंगा बेटा हम तो लड़की को उठाने आये थे आपको नहीं अब लाइन पर आया मगर देर से इसके इतनी दुलाई के फिर बताया क्यों है पहरे नहीं बता सकता था था कैसे पताते इस ने हमारी पुलते कि नहीं दी किस देना क्या अरे ट्राय तो कर पहले मेरी एक किस लेकर देख अगर मीठी ना हो तो वापस कर देना चल प्यार का श्री गणेश कर यह मेरे अंकल है अहां इकलौता अंकल मेरी बेची 14 साल बात इंडिया वापस आई है किसी के नजर ना लगे इन दोनों में से एक उंगली पकड़ वो क्यों भूल गए क्या माम अब मैं बड़ी हो गई हूँ मुझे पैचाना के नहीं अच्छा बिटा हवाई जहाज में आते आते कोई जटके वटके तो नहीं लगे दो क्लास गए होते तो पता होता हूँ सुनिये जी संध्या विदेश जाकर अपनी देशी मा को बूल गई क्यों क्या हुआ बचपन की तरह उंगली पकड़ने को कहा तुम मना कर दिया शकुंतला लोग करजा लेकर भूल जाते हैं ऐसान भूल जाते हैं ये कौन सी बड़ी बात है छे साल के उम्र में विदेश ग ठीक हो जाएगा मगर हुआ नहीं लेकिन आप तो से कल लाने वाले थे फिर आज कैसे अरे मैं नहीं बलके वो मुझे लेकर आई है वो आप लोगों को सर्प्राइज देना चाहती थी बगर हमले से वो सर्प्राइज दोगी अच्छा हो अस लड़के ने हमें अपनी जान प नमस्ति अंकल तुम्हारा शुक्रिया बेटा नाम क्या है तुम्हारा मुन्हारा हम इस राम बादु को छोड़ेंगे संद्या बेटी पर तोप सिंग ने हमला किया है हम उससे नहीं चोड़ेंगे आप खाली हुकम दीजिए हमें चांत हो जाएए खून खराबे में कुछ नहीं रखा मेरे परिवार के लिए जो आपका प्यार है वो ही काफी है सब ठीक हो जाएगा घर जाएए नमस्ते बाउजी लोगों का गुस्सा आपकी बेटी पर हमला लोग जिस तोप सिंग को मारने की बात कर रहें वो कौन है तोप सिंग मेरा दूर करिष्टेदार है अर इस राम प्रसाद को मैं अपने हाथों से दफन कर दूँगा तोप सिंग अपने मन में नफरत के बीज बोरा था वहीं उसका भाई प्यार करने लगा था वो भी मेरी बेहन से चुलू भर पानी में डूम मरने की बात है कि मेरा ही खून मेरे ही दुश्मन के पास अपने प्य राम नाम सद्य कर दिया इससे गाव के लोग भड़क उठे अंचायत ने दूला दुलन की हत्या करने के लिए तोप सिंग का हुका पानी बंद कर दिया और उसे गाव से निकाल दिया जिस गाव के लोग हमें सलाम ठोकते थे वही गाव वाले एक दिन हम पर थूखने लगे हमारे करोडों की जैदात सब कर ली गई राम प्रसाद की वज़ा से हम खाना बदोशी की जिंदगी जी रहे हैं हम ना घर के रहे ना घाट के लिख लो उसके परिवार में उन्हें का जल्दी बता है कैसे हो गया क्या दिखा तुझे कोरी गया मार खाएगा बता मुझे मान में से क्या होगा तो मामें चला गया अब है ना कटा के आया है कान क्यों छोड़ा उसे भी साथ में इसका अच्छा होता कि तुम मर के आया होता जी जाता है कि तुझे ये पर दफन कर दू कर दो अगर दुनियामे रहना है तो कोमा में रहने का नाटक करना पड़ेगा तुझ पर एक मौका मिला वो भी का बात या तेरी जगे मैं होता तो उस लड़की को जिंदा जाने नहीं देता उसके टुकड़े करके प्रताप सींग को बिजबा देता चुपरे तूने अपने खांदान का नाम मिटा दिया बस बात हो गया अब मुझे उसके पूरे खांदान को शमशान घाट पहुचाना ही पड़ेगा अब मैं ऐसी चाल चलूंगा कि उनकी रूभी काम पुठेगी मौत का तांडव होगा अच्छा तुम्हारा गाउं कौन सा है हूली से तो सड़क चाप लगता है मैं से कुछ बक्षीश देकर यहां से रफादफा कर दीजे मेरी संधू तुम मुझे यहां से भगाने की तयारी कर रहे हो मगर मैं तुम्हारे दिल में ही रहने आया हूँ वो भी बिना डिपॉजिट और रेंट के हल्प मी गॉड़ वैसे रहते कहा हूं मुन्ना जहां रात वहीं पिछाई खाट मैं आनाथ हो ना बाबुजी ऐसा नहीं कहते काम क्या करते हो दिन में स्टेशन पर जूते पॉलिश करता हूं और शाम को नुकड पर केले का ठेला लगाता हूं चूरं दे रहा है आदमी नाम से बड़ा नहीं अपने काम से बड़ा होता है इंप्रेसिंग दो नंबर की काली कमाई से भली इज़त की एक वक्त की रोटी एक वक्त तो भिकारी लोग खाते हैं ऐसा नहीं कहते कभी काम तो कभी ज्यादा ऐसा परिवार मिले तो बांट लोंगा रोटी और प्याज आधा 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 अचा बेटा अब आगे क्या सोचा तुमने फिलाल तो जिंदेगी अच्छी कट रही है कोई तकलिफ नहीं हरे तो शादी कर लो दिल की बात चीनली लेकिन पीवी के खर्चे उठाने के लिए हरी पत्ती चाहिए और जब तक मुझे नौकरी नहीं मिलती छोकरी कहां से मिले कैसे हो पाऊंगा तो जाओं ठीक है कट लग गए एक मिर्ट तुम्हारे जैसे महनती आदमी की जरूरत है हमें सच में किस मुझसे शुक्रिया कहूं नौकरी दी है तो आपके आशिरवात से छोकरी भी मिली जाएगी यू आज से आपकी सारी प्रॉब्लम मेरी प्राता से जाएके संद्या तक लुक्षा कहीं का अरे ज्यानी जरा इसके रहने का इंतिजाम कर दो चलो भी जब देखो रहा चलते को भाईया बना लेती हो अच्छा हुआ इसे सहीया नहीं बना लिया तुमने तुम्हारी ये भाईया-भाईया कहने की आदत से मुझे डर लगता है क अगर तुम्हेरा सगा बेटा नहीं होता ता मैं तुम्हें डालता है अरे ये ताले जैसा मू क्यों लटका है ये अंतरियामी है सब जानता है तुम्हारी चिछोरी हरकतों का इसने MMS बना लेक्ट बोला कांट्यूनियो जेम्स बॉन हूँ मैं आप अंतरियामी है मेरी आख इसकी सीधी सी बात का सीधा जवाब दो नहीं करते नौकर को मैं मुह क्यों लगा है इसका भाव ये क्यों बढ़ाएगा जाओ तुम लोग जाकर अंदर प्यास काटो मैं देखता हूं जल्दी चल दिया पूछे पहले जरा मेरे लेवल में आ तेरा नाम क्या है खन्ना क्या मुन्ना मुझे मत लगा चुनना सुन इस घर में बाश्या भले राम प्रसाद जी है मगर वजीर मैं हूँ अगर उनको पटाना है तो मसका मुझे लगाना होगा वो भी उपर से लेके लीचे लगा इस घर में त्री डोर्स हैं तुम इन तीनोट डोर्स के बाहर रहोगे त् जब तुम्हें भूक लेगे तो लोटा लेकर भीक मांग लेना और जब किसी घर से अच्छा पकवान में ले तो थोड़ा मेर लेधी प्लेट में लेगा आप पुरुष नहीं महापुरुष हैं अत्याचार कब तक चलेगा समझ गया चुना भट्टी पहला सवाल कहा बैठोगे वह लास डूर के आउट दोर में रही जवाब आज से मैं तरा गूरु तुमेरा चेला चल निकाल टूशन के यह डाई कि लोगा हाथ पड़ गया तो मेरी हाइट कम हो जाएगी निकल लिए तीन महिने तो दूर तीन घंटे में इंडॉर गेम खेलूँगा नौकर के भेस में हीरो आपका ओटोग्राफ मिलेगा वाँ ये कौन दिपीका पादुकॉन आपका नाम है उद है एक्सक्यूज मी ओटोग्राफ देंगी अंगूठा चलेगा आप है ना मुझे मिस वर्ल लगती है वर्ल नहीं मैं तो मैं शीला हूँ हम तो मिल चुके हैं तभी आपके चेहरे की दिवार पर मेकप का प्राइमर नहीं लगा था ना वहसे मैं बिना मेकप के भी अच्छी लगती हूँ पर तुम नाखून क्यों खा रहे हो सुबह का खाना तो नसीब वालों को मिलता है ना ये क्या कह रहे हो अंदर चलके खाना खालो मुझे अंदर से तड़ी पार किया है किस उलू के पठे ने जी वो तू बाइत्री अंध अली बार सुन रहा हो अंदर चलो भाईया पहले आप दीपी का दीदी कहां गई थी दीदी क्या जकास लग रही हो कहां से आरी हो दीदी मंदर से वे लोफर आपके साथ क्या कर रहा है ये लोफर नहीं इसका नाम मुन्ना है ये बहुत ही इमांदार और शरीफ लड़का है कहो तो शराफत दिखाओं लडाई मत करो दोनों नाश्ता करने उक și चंडाल चौकड़ी नयनोंका वार, दोधारी तल्वार है रोप वो जहिलास साथ क्या पुसपुसा गया है इतना नहीं पताeder क्या वह आखोंसे तम्हेरा नाप ले गया चंडाल चौकड़ी मतलब चार दोधारी तल्वार मतलब दो यह कहां का नाप है दिल तक पौच प्रिज का कहां का ब्रिज का चंडाल चौकडी दो धारी तल्वार चंडाल चौकडी दो धारी तल्वार हाँ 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 हो कुछ चाचु इस गयंडे के पास कितने जोकर सरदीक कर मुझे बता बेइमानी में में मतदकर वैसे जोकर नहीं होगा यह खुद जोकर है जोकर के पास जोकर आप बीन के पतों में जहांक लीजे ताका जहागे में तो आप माहीर है तो आपने बढ़े अच्छे आपने के इंपर ध्यान दो वर्ण मुझे मारेगा तू आप से अच्छे पते तो इनके पास हैं कितना कमीशन मिला अरे बड़े चाचा जी आपकी मैं यहीं इंतजार करता हूं अरे उल्लू की दूम खाना तायार है तू भी आजा मगर घर के अंदर मेरी एंट्री बंद है वही लंबाई कम सफेशट काला चश्मा वो सफेशट पहले तो रसगुले जैसा गोरा था पर अब धूप में जलकर गुलाब जामून से भी काला हो तू आजा बिंदास कहीं वो जान गए तो मेरी जान ले लेंगे हैं चार चान लग गया उपर से एक तारा जुड़ गया अब क्या आपा इसने सुपर सुपर डुपर सुपर से बहुत उपर इडियाट एक मिन कान पर में कुछ सनाई नहीं दे रहा है क्या फिर कुछ नापा आगे नो हो पीछे फुल्टूस्कोप पीछे का नाप है वो नापने में बाप है चार चान पर एक तारा चार चान पर एक तारा मुमी शाही पनीर लोगे भाईया मैं तील का तला नहीं खाता तो दम आलो दू उससे पेट का दम निकल जाता है उबली भेंडी मंगलवार को भेंडी नहीं खाता है तो थपड़ खाके पानी पीलो बीमारी दूर हो जाए मुझे कोई बीमारी नी चाचू आजकल मेंटेन कर रहा तो आज से वेजिटेरियन बन सिर्फ नॉनवेच वाच्में यू यह वाई सिटिंग जल्द अबेस तू कौने से रोकने वाला अरे तुम सब कोरस में क्यों टॉकिंग रुकिये इन पे मत बरसिये शायद मेरी किसमत में फैमिली का प्यार ने लिखा है आपका प्यार बाग यह नहीं तुम लोग विकेट तुम्हारा गिरा है तू बाई थ्री तीन मैने तो दूर की बात है तीन गंटे भी नहीं लगे मुझे अंदर आने में अब बाहर जाने की तेरी बारी आपके आग्या हो तो चिकन चमेली चबालू है मैं तो रोज खाता हूं आज यह टेस्ट मतलब वो लपेट क्यों बोलकर गया क्या दीदी कभी पतंग नहीं उड़ा है तुमने अरे प्लीज बता ना ओके बताता हूं ऐसे किया था ना ऐसे किया था न उसने मुन्ना पेट को लपेट गया लपेट लपेट क्या लेने आया हो मैं पहले टेलर था कहो तो साइस बता दो कोई ज़रत नहीं है माई चिकन करी डोन बीन हरी तुम्हारी कमर जैसे रोटी रुमाली तुम्हारी आखें जैसे ही रागुलाबी तुम्हारा बदन रस मलाई मेरे दिल के कार खाने में तुमने अरे क्यों चलाई अगर तुम्हारी जंडी दो तो मैं तुम्हारे आखों के टॉप फ्लोर से उतर कर तुम्हारे बेस्मेंट में अपनी जंडी गार सकता हूं बढ़की बढ़की मेरे होने वाली बच्चों की अम्मा दे दे मुझे चुबा इतना हावा में मत उड़ो तु जगाले जगाले सोय आर्मान पता नहीं इस उलोग के पठे को मुझे और कितने दिन जीलना पड़ेगा हाँ राम प्रसाद एक बहुत अच्छा लड़का देखा है मैंने अपनी बेटी संध्या के लिए भाई तुमने ढूंडा है तो कोई हीरा ही होगा हीरा नहीं बलकि ये समझो कोही नूर है इसलिए तो मैंने तुझे फोन किया है मैं दावे से कह सकता हूं कि ऐसा लड़का तुझे कहीं नहीं मिलेगा अच्छा ठीक है तो कब आ रहे हैं वो संध्या बेटी को देखने कब क्या वो तो आज ही आ रहे हैं पर मैं नहीं आ सकत संध्या को लड़के वाले दिखने आए फोन पर संध्या दिन रात अपने होने वाले पती से बात करती है एक बात बताओ अपने पतियों को भावनी देना चाहिए वरना उन्हें चर भी चर जाती है अच्छा मां इंदनों में से कुई एक पकड़ो संध्या की मां मेरे तॉलिया लाना मैं अभी आई बिटा है क्या करो छोड़ो चूड़ी तूट जाएगी यू डालेंग रहा चोड़ तुम्हारे मां की कुस्व आइंद राइट चॉइस जादी को बलाती हूँ बुला के देखो मैं चिलाओंगी चिला के देखो याक खली ब्रश किया था अच्छा ये बता ये साड़ी पैनकर इतने गहने पैनकर कमर मटका कर कहा जा रही है वहीं से ससुराल जाएगी तो तेरे बापका क्या जाता है बेबी डॉल मेरे दिल में सिमकाट डालके रोमिंग पर उसके साथ जाओगी तो प्रॉब्लम तो होगी ना क्या कर लेगा तू उसकी वज़स से अपने प्यार को मत दे सजा मेरे साथ अपना घर बसा तू पत्ली गली से निकल जा संधिया हां यहां आई मां अगर साथ काम हो जाएंगे तो सब्ची को जाएगा यह मेरा चोटा बेटा रोहन है और हम दोनों मिलकर बैंकक में ही बिजनस करते हैं साथिका घुन पर नियां राए इंडी तॉंडरा रोहन बेटा तुम्हें हमारी पसंद है हमने तो बहुत पसंद लेकिन आपकी बेटी को हमारा बेटा पसंद है या यह जानना है संथ है बेटी कैसा लगा रोहन तू हाँ बोल दे नहीं तो मैं उसे लेकर भाग जाऊंगी यह लड़का मुझे बहुत पसंद है बोलेगी तो चोटी का दूंगा दर्जी हो क्या दर्जी नहीं मेरी मर्जी क्या बोलता डैरी मुझे मंजूर है शादी की तैयारी कीजिए हम दुलहन को बैंकक ले जाएंगे आपसे एक निवेदन है हम थोड़ा सा वक्त इसके साथ बिताना चाहते हैं क्योंकि आपसे दुश्मनी की वज़े से हमने इसे विदेश भिश दिया था अब 14 साल बाद घर आई है परिवार में कौन क्या है इसे पता ही नहीं है ये चाचा को भहिया बुलाती है एक बार नानी को इसने भावी कह दिया था खुशी के मारे वो कुमा में चले गई ये सब जरूरी रिष्टे समझने के लिए उसे थोड़ा वक्त तो देना ही चाहिए ना हम चाहते हैं कि शादे के बाद वो हमसे ज़्यादा दूर ना जाए बचपन में ही ये हमसे इतनी दूर चली गई कि हम इसे देखने को तरस गए अब शादे की बाद इसे बैंककॉक भेज कर हम इसे दुबारा नहीं खोना चाहते मैं चाहूंगा कि आप इस पर सोच विचार करें संध्या इस पूरे परिवार की लाडली बच्ची है वैसे मुझे आप पर दबाव डालने का कोई हक नहीं बस भी नती कर सकता हूँ आज के दौर में इतनी इमांदारी से आपने अपनी दिल की बात कह दी इतनी हिम्मत कोई नहीं करता जहां इतने लोगों आशिरवात देने के लिए उनका हक मैं कैसे छिन सकता हूँ आपकी खुशे में ही हमारी खुशी है संध्यजी पूरी हो जाया उसके बाद पूजा करते हैं पहले किसी लड़की के साथ आपका अफ्यार था क्या एक्चुली कॉलेज में मेरी एक बहुत अच्छी दोस्ती जिससे मैं प्यार करता था पर बाद में पता चला कि उसके बाप ने उसकी शादी कहीं और तय कर दी है और फिर मैं अकेला रह गया और फिर बाद में संध्या तो शंध्या तो शंध्या रखाटा नहीं संध्या कहां गायब हो गया कि अ कितना ताइम लगा दिया जल्दी नहीं आ सकते थे अब पता नहीं कहां है बैट जाओ कहां नहीं जा रहे हो हुआ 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 है यह रही राम प्रसाद की पेटी तु इससे ढूंड रात हाना ले जा तुम्हारी कुंडली में राहु और के तो दोनों आ गई है वो देखो यही लड़की तो चाहिए थी यही लड़की मुझे भी चाहिए निकाल लो यहां से नहीं तो कुमा में नहीं इनभाटिट कुमा में चल जाओ है कौन से खेत की मुली है तु लुखे चायद तो इस नाचीस की तारीफ नहीं जानता है काट पे जिसकी वाट लगिये उससे पूछ वो तुझे सारी कहानी डीटेल में समझा देगा तुम्हारी वज़े से मेरा भाई कुमा में चला गिया पर अब मैं तुझे कुमा में भेज़ दूगा लोग तो जरा सी बार से डर जाते हैं मगर आप उन्ने तो सुनामी में तैरना सीखा है बचपन से मौत की सुनामी अकेले पार करता आया हूं समझा ठकेले तेरी इतनी हिम्मत की मेरे ही इलाके में आके मुझ में भौकरा है तेरा तो वो हाल करूगा कि मौत भी काप उठेगी उची आवाज में बात करके गले को तकलीफ मत दे संध्या इससे डरने की जरूरत नहीं जाओ गधे के गले से शेर का दांत लेया अगर किसी भी लुखे ने लड़की को रोका तो उसकी कबर यहीं बनेगी कोई बीच में आया तो उसकी पसलियों पर हार्मोनियम बजाऊंगा संध्या आगे बढ़ो देखता हूं किसमें कितना तम है जइब मुखे यही लुखे यह जरूफू जज वो, भो! प्राइफ! विपने मैं काले! विपने मैं काले! थैंक्स मुना, तुम्हें बहुत हिम्मत है, ये शेर का दाथ, एक शेर के लिए अब क्या हुआ, पहले तो बहुत लंबी-लंबे छोड़ रहे थे, सब के समने तुम्हारी इजदत दोकरिकी हो गई, इजदत लुटवाने का प्लैन था, क्या, ये तो मेरे चक्र व्यू का अभी आगास है अब कितनी फिकर हो रही थी तुम्हारा कैसे शुक्रिया एदा करूं, तुमने मेरी बेटी को ही नहीं, मेरे पूरे परिवार की इजदत को जान पर खेल कर बचा लिया ये तो मेरा फर्स था तुम्हारी बाहदूरी से मुझे यकिन हो गया कि तुम्हारे रहते मेरी संध्या को कोई खत्रा नहीं है आज से तुम इस घर के नौकर नहीं हो, अनात भी नहीं हो, तुम इस परिवार के हो, और ये परिवार तुम्हारा है मेशंतादी को सबस्काइब एक साथ में एक डिसकोग अर्य मिस्टर रामप्रसाद अर्य तुमने कैसे पहचान लिया पुआडी कीलचक से पहचाना लचक से आं यहेंके चहरेपर इनकी बाड़ी की लचक जलग रहिए इनके हर अंदाज से पता चल रहा है कि इनको ब्रेक दा Masthoreen Ajagar Dance. खुजली है क्यां? इसके खुजली मिटाओ. मिटाती हूं. आप दान सीखना चाहते हैं? मैं नहीं, इन सब को सीखना है. अम सब को? यह क्या से? सब के अंदर से दान्स का भूछ निकाल दो. ओके भूछ चुडल, सब निकाल दूंगा वैसे तुमने डांस किस को सिखाया है? रोजी, एक्सप्लेइन प्लीज चीटी से लेकर हाथी तक, यहां तक कि सांप और बिच्छो को भी नचाया है सांप बिच्छो छोड़, हमें क्या करना है? बोल मुझे एक नंबर जाना है, मैं जाओं मुझे दो नंबर जाना है मुझे ऐसा क्या देखा तुमने तुम्हारे जैसे शर्मीली लड़के मुझे बहुत पसल है फूल तोड़के चाय लाओ ना अभी लाया कितनी पेश्यरों में दर्देड़िस को यहां आईए उदर देखिए वो जो लड़की बैठी है ना वही बली की बकरी है और वो जो बकरा यह है बली जिसकी वो बकरी वा दिमाग के लिए क्या लेते हैं एक्सपीरियेंस छोटे जिसको भी ऐसे प्रेम रोग होता है ना वही ऐसे बागों में फूल तोड़ता है और जिसकी नहीं पहले से डुबेली ना वह घर घर जाकर सबको डान सिखाता है आहा आप तो ग्यान का खजाना है अक्चली नहीं नहीं जोड़ी है ना इसलिए रूटना मनाना तो चलता है तेंचन नाट उनको नंबर वन डान्स सिखाऊंगा कि जोड़ी स्लामत रहेगी अपन दो नंबर से आता है हलो अब गुरू को नमस्कार करो तुम लोग दूदो नहाओ पूता फलो रोजी ये जवार खाने वाले गवार है शुरुआ तुम करो डांस का पहला सबक तुम सिखाऊगी रोजी तुम यह घाशी लेगा क्या लगता मैं अली बाक से आया हूं बंगाल में क्या मेरा रजगुला का थिला है बड़े-बड़े प्रडूसर डिरेक्टर मेरी डांस के दुकान के बार लाइन लगा के ख़़े रहते हैं हॉलीवड वेटिंग फॉर मी पर तुम जैसे अंगुठा चाब लोग मेरा दिमाग का दाई कर रहे हैं उस दाई के लस्टी में तुझे पिलाऊंगा हॉलीवड की गोरी हिरोइन मेरे इंतजाद कर रही है अरे बोई शुरुवात पे ही अब भाई या इसके सिखाते ही हम अब ताता तया भूल गए है ठीक से सिखाईए अगर कोई बाहने बाजी करें तो मुझे बताईए इन लोगोसे नहीं हो जाद बोलोगे तो पैसे भी नहीं मिलें हो हाँ मैं सही कह रहा हूँ ना अगर ऐसी क्या पास है क्या मूव है लोग ने लगाते हैं आपस करके दिखा रहे हो हूँ बुड़ाओ शुरू करोगा कि कमरे के लेकली को देख्या है तो इसने थुसकी छोड़ दी जाओ जाओ यहां से तो डांस कर रहा ही है यह के 47 चला रहा है जाए यहां से ओके नेक्ट रुको तुम पहले आगया हो एलेक्शन में ख़ड़ाएगया चाट वाव फैंटास्टिक जोड़ी मुझे लगता है तुम दोनों ही कप लेके जाओगे तुम लोग दांस के नाम पर धबो सब कुछ करो पर डांस मत करो तुम लोगों से अच्छा डांस पू करता है तुम स बदनाम हुई और शीला खाकर जवान हुई रजिया इसे खाकर गुंडों से बची थी जो भी इसे खाता है हवा में उडने लगता है उडना बन करो जमीन पर रोजी तुम और तों का डिपार्ट्मेंट संभालो मैं इन गधों को संबालता हूं क्या मेरी आप ही कुछ गया है कौंसी? इस वाली तुम मुझे लुक मैं आखो में मारू फूंक निकला? पहली चुमी तुम्हारे माथे पर हमारी दोस्टी के नाम तुम्हें तुम्हें एक अब याई मा पक गई तेरे दांस से कान के दुकान फाड़ रनी तो गधो मुझे देखो और मुझे कॉपी पेस्ट करो समझें बच्चे में दम है फोटो कोपी निकलो इसके बास्टर जी इस स्टेप के बाद पर्फ्यूम फीकी ना पड़ जाए तो कहना अरे मैं इंपोर्टेट पर्फ्यूम्स लगाता हूं चलो चलो बहना चलो शुरू करो वांच टू थ कुरू जी अभी मुझा खोलो एक बात तो तै है इस घर में गया सिलेंडर की प्राबलम कभी नहीं होगी आई हेट इस फैमिली यह स्टेप करके तो बहुत आराम मिला यह स्टेप भिरसे करें क्या नहीं एक बार मुश्किल से जेला है दूसरी बार में उल्टी हो जाएगी जाओ रोजी इन बुद्धों ने तो नाक के बाल जला दिये अब एक काम करना पड़ेगा जवान पर जादू चलाते हैं इनकी बायलोजी में केमेस्ट्री डालते हैं अब देखो कमान इसको बोलते हैं चिलका मिलन हो मिस्टर डिस्को यहां पर क्या बोले बुल फार्म हो रहा है हां जो तुछ से नहीं होता मेरी छोड़ों वो लड़की उसकी कसकर किस ले रही थी मैंने देखा उनकी किसे किसका क्या जा रहा है उन्हें इंजॉय करने दो यह क्या रहा है बुड़ों का मुझे खेला मत बनाओ यह क्या हुआ ब्रेक के लग गया हुलिवड फिल्म का सीन देखो ओ वो यह तो डांस की प्राक्टिस है और डांस रिहासल मुझे लगा रोमांस रिहासल चल रही है सॉरी मिस्टर डिसको अब तो समझ गए ना यह सई है सीन कंटिन्यू करो यह नहीं कोई और स्टेप करवाओ यह चानी नहीं है चलो दोबारा करो एक मिनिट इसी तरह का एक दो स्टेप मुझे भी करवाओ ना प्लीज प्लीज अभी है यहां यहां लेडीज जैन्स का सेप अजी नहालो ना पानी भी बच जाएगा और दूरियां भी कम हो जाएंगी बक्वास बंद लट में गो दो चुम्मिया तो मैंने ली ही ली हैं अब तीसरी लिप टू लिप दे भी दो ना था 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 सब को बुलाओंगा देखा भी बबूजी चुर सी चिलाओ चोड मुझे छी छोरी कहीं की जैसा लंबा हो गया है लेकिन अकल दो पैसे की नहीं एक दूमगी ना रखे तो प्यार में पीजडी हो जाएगी एक लड़की ने तुमें बात्रूमें ब्लॉक किया है उसका फाइदा उठाओ मुझसे लिपड जाओ टाइम वेस्ट मत करो अच्छा चांस है अरे शरम कर शरम तो बेच दी इजद बचा के भग ले ऐसी नजरों से क्या देख रहा है राजा जल्दी से मेरी बाहों में आजा यह मौका जाने मत दे तुझे कुछ करने का मन नहीं हो रहा मुझे तो तुझ पर शक हो रहा है एक अबला मर्द को बातरूम में छेड़ते हुए ए नारी तुझे शरम नहीं आ रही मेरी इज़द बख्शोगी हॉं बख्शूंगी कैसे तुम्हारा शिकार करके दामाची रुकिए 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 बोल सुलेमाण हाई हमने साले की जन्म कुंडिली तक पता कर ली है कौन है साला कि ब्रश्टों पर हुआ है कोई पीजे कहा है कोई पीचम नहीं आए करने साथ कॉण कर दो अब कर दो ऐसा कैसे हो सकता है क्या हुआ जी अंकिल मुन्नायक लेडर छोड़के गया जिस पर आपका नाम लिखा है तोप सिंग तोप सिंग वह आगया बॉन आगया भागो ग्रहक भागो कुप सिंग अपना खेल खेलने के लिए इस प्यादे को वह भीजा था लेकिन मैंने तेरा लंबा चोड़ा गेम चौपट कर दिया वह भी शॉट टाइम में अगर तु बुलेट है तो मैं अटम बंब मैं तेरे लिए कॉल बन कर आया हूँ जिस दिन मैंने थाए भाषा में स्वादी काप कहा था और तु समझा नहीं तभी मैं समझ गया था कन्फरमेशन आज मिला अब उनका फेजा फिरे इससे पहले फैसला कर लोगी सच्चा ही तुम बताओगे या मैं उगलवालू मैं बताता हूँ प्रताप सिंग के दोस्त ने संद्या के लिए एक अच्छा रिष्टा तलाश किया था मगर हमने उस परिवार को काट डाला उसकी जगा पर हमने अपना आदमी भेजा बात समझ में आए ये लोग दुश्मनों को खत्म करने के लिए हत्यार नहीं चलाते हत समझ गए मुन्ना और बताऊं इनोंने आज तक बहुत लोगों को मारा है मगर इनका कोई क्रिमिनल रेकॉर्ड नहीं है हिम्मत है तो इनसे बच के दिखा तेरे जैसा मुन्ना इनके सामने टुनना है हुआ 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 है है तेरे चम्चे तो गन अभी अभी पकड़ना सीखें है अब उन तो जूले में इसके साथ खेल आगे से आउटडोर गेम बंद कर दे वीडियो गेम सीख ले अपनी बेटी के लिए किसी अच्छे लड़के की तलाश में लोग दर दर भटकते हैं ताकि उनकी बेटी हमेशा एक खुशाल जीवन जी है और मेरा भी यही अर्मान है मैं आप सबको एक बात बताना चाहता हूं मैंने उसके लिए एक लड़का ढूंडा है संध्या और मुन्ना एक दूसरे को पसंद करते हैं इसलिए मैं चाहता हूं कि दोनों की शादी हो जाए वो भी उसी दिन जो पहले से तय है मगर बाबुजी बेटा मैंने सोच समझ कर यह फैसला किया है मगर आप मेरे बारे में कुछ नहीं जानते हैं मुझे तुम्हारे बारे में कुछ नहीं जानना जब तोप सिंग ने अपना बदला लेने के लिए मेरी बेटी को मारने की कुशिश की तो तुम ने ही जान पर खेल कर उसे बचाया था मेरी नजरों में तुम ही उसके काबिल हो विटा या संध्या तुम्हारे साथ बहुत खुश रहेगी मुझे पूरा यकीन है देखो मुन्ना संध्या के लिए तुम ही सबसे अच्छे हो बाबुजी लिख गोरिकाम वेसले चलो बाबुजी दरसल बात मुन्ना ये सुनते नहीं सुनाते हैं इतना क्या सोच रहे हैं अगर दुलन तयार है तो मंड़पी तयार है अगर आप तयार है तो हम सब तयार है जरा ध्यान से जजनो आज इस खुशी के मौके पर आप सब के लिए खुशी की बात कहना चाता हूं अगरा जो बी सबसे अच्छा डांस करेगा उस कपल को मैं फिल्मों में डांस करने का मोगा दूंगा और उनका नाम है युद्लाइन में तो हम दोनों अभी हिस्सा लेंगे नो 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 मैं उनकी बात कर रहा हूं जिनके अभी तक जोड़ी नहीं बनी तुम्हारी जोड़ी बन चुकी है जजमान अपनी गाउं के परंपरा के अनुसार वर वधु को भगवान के दर्शन करने हैं फिर मंदिर में इधर उदर चक्कर लगाना है उसके बाद जमा तो ठीक नहीं तो लड़का अपने घर लड़ी अपने घर जाओ जाओ का मिरा उधार चुकाओ कैसा अधार वही आखरी शुम्मी लिप ट्रिप इतने चल्दी क्या है शादी के बाद मिलेगी शादी के बाद तो हर चीज लीगल हो जाएगई मेरा बच्चा लीगल काम करने में कहा मज़ा आता है अगर काम इलीगल हो तो मता गबल हो जाता है चुम्मी दो ना माफ करो कमान बेबी बस एक चुम्मी अरे कंट्रोल कर मंदिर में खड़ी हो मंदिर में प्रशाद मिलता है चुम्मी नहीं अरे क्या करी हो जानिमान यहां पर कोई नहीं है और प्यार करना कोई पाप नहीं है प्यार तो एक पूजा है और पूजा के बाद प्रसाथ पर तो पूरा हक बनता है संधिया यह क्या पागलपन है जो भी हो यह दर्वाजा तब तक नहीं खुलेगा जब तक तुम मुझे चुम्मी नहीं दोगे दिल तो मेरा भी कर रहा है कंट्रोल कर रखा है कि अ कि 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 संधिया पहले तुम मुझे लिप लॉप करो उसके बाद यह लॉक खुलेगा संधिया मेरी बात चुनो अरे यह जल्दी है संधिया कि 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 क कि कि झाल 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 तो प्रिका प्रॉज वाओ कि खिर सारी ने प्राइब कि उले प्राइब के खिर कि प्रेजसे लिए। तो प्रेजर कुड़ कि ज opini दुट दुट कि अजिए लिए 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 लिएता हुड्ड़ हाँ अड्ड़ एक रहाँ खर बड़ा अच्छ़ अच्छ़ उपकुप प्तड़ उपप कि इख अज्ड़ार एंप एंप एंपू आप एंप मुञई एंपू एज़ एंपूँ एंपू एंपूए एंपू कि लो मुशं कि वूल मुश्ण शफ जफ़ carbon कावी, जो ऑप, क्या एगाउ ख कोई मड़ें कि ऑ।लपा होगी तो तो ढोग मयं तुद सकता है और ऊफ्भारॉ सयमनोंक तुम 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 क्या हुआ? मेरा हाथ छोड़ो जाहिल गवार कही के जाहिए! स्वीठाट नेक्स टाइन, बेटर लुक्त आज की ताज़ा खबर, आज की ताज़ा खबर! हाँ? चल जल दी मूख और लूश्वेबर! विदेश से तुम्हारे कोई रिस्तेदर आये थे, जो तुम्हारे दुश्मन मुन्ना का गेम बज़े कर चले गए! एक और खुश खबरी, राम प्रसाद की बेटी अपने बाप का नम दुबा के अपने आशिक के साथ भाग गई! मुझे तो नाचने का मन कर रहा है! मुझे तो डांस करने का मन कर रहा है! उसकी मौत की खबर सुनके कलेजा ठंडा हो गया! राम प्रसाद, तेरी बरबादी की शिवात हो गया! एक- एक को मारेंगे! तडपा, तडपा के मारेंगे! मुझन, दो चुमियां तो हो गई, तीसरी बाफी है! जैके ही तुम तीसरी चुमितोगे तो यह थाबित हो जाएगा कि हम तुनों एक दूसरे के लिए बने हैं तीसरी चुमी बैलेंस है मुलना मेरा हाथ जो जाने गवा तके जो जो I am back to my sweet home किसका फोन था? डाड का फोन था अरे फोन काटने से क्या होगा? साफ साफ के दो कि तुम उस चेडिया गर में दोबारा नहीं जाना चाहती करेक्ट हलो किसने उठाया? डाड लगता है मेरी संध्या का फोन था मगर उसने फोन काट दिया बड़े भईया संध्या का फोर आया रुको रुको वो अभी बच्ची वो दुनियादारी नहीं जानती जरा उसे प्यार से समझाओ कि घर वापस आ जाए बेटा संध्या अंकल अगर मॉम डाड में से किसी ने कुछ बोला तो मैं फोन कट कर दूँगी जैसी तुम्हारी बरजी वो कुछ नहीं बोलेंगे कितना शोर मचाते थे ये गलती आपकी है मेरी नहीं मैं पैदा हुई इंडिया में पली बड़ी यॉरप में जब पिछले 14 साल से मैं यॉरप कल्चर की आधी हो चुकी हूँ तो अचानक मुझ पे इंडियन कल्चर क्यों थोप रहे थे आप लोग मेरी शादी वहां किसी घूचु से करवाकर आपको लगा कि आप कुछ पर रहसान कर रहे हैं लेकिन ये दस दिन जो मैंने आप सब के साथ उस पागल खाने में बिताए हैं मुझे लग रहा था कि मैं जहर खातर बर्टाओं और इसलिए मैं आपने बॉइफ्रेंट क्रिश के साथ जिन्दगी भर खुश रहने के लिए यहां भागाई मैंने आपके मान सम्मान के लिए आपको फोन नहीं किया दुबारा मुझे टॉर्चर ना करो इसलिए फोन किया अगर आपकी तरफ से मुझे कोई भी परिशानी हुई तो यौराप की कोट में आप सब के खिलाब केस कर दूंगी पर मुलना कर क्या मतलब उसका क्या इस नॉट माय टाइप उस गवार से प्यार मेरी जूती करेगी हम उसे भूल गए वो भी हमें भूल जाए यह दिन देखना पड़ेगा कभी नहीं सोचा था इससे तो अच्छा होता हम बेवलाद होते कितने प्यार से उसे पाला था पोसा था योरॉप क्या गई अपने आपको अंग्रेज समझती है वो यह क्या जाने जो इज़्जत उसने खुई है उसे बनाने में कितना वक्त लगता है और वो क्या समझेगी उसे तो अपने माबाप की कोई फिक्र ही नहीं है आज से उसका और वो और किसी के साथ चले गई वो ऐसे कैसे कर सकती है परसों से जिसकी एक जलक के लिए तरस रही थी उसने हमारे मूपर कालिक मौत दी अंकर इस क्रिश के बारे में आप कुछ जानते है क्रिश एक बहुत बड़े माफिया गैंग के मुखिया का छोटा भाई है जिसके बड़े भाई का नाम है ओजो अब आएगा मसा तुझे दिल से खेलने का बड़ा शौक है ना तो के बास कहीं की जहां हुई है तो डंचू वहां का तो मैं किंग है कि यह अपना पटीचर मुन्ना हीरो कैसे बद गया है अंकल आप मुझे पसंदेश्ट के लिए अपना पटीचर मुन्ना हीरो कैसे बंद गया है अंकल आप मुझे पसंद करते हैं हाँ सच्चा ही जानने के बाद आप मुझे से नफरत करेंगे हाँ हाँ सेंड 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 इंसाइड सेंड सर को इंग्लिश का उस्ताद कमिंग को इज ए वन लड़की करेंगे इंडिया का बाडी मेड इंडिया का बाडी मेड इंडियोप चेंचिना के बोंबा भूम नमस्दे शिटिंग डाउन प्लीज थैंक्यू डोंट बरी एक हफते में आपका बेटा अंग्रेजों को इंग्लिश में पचार देगा अंकल बेटा ओ नहीं तो क्या आपकी सर की वाइब आरे सर आप तक कवारे और डैसिंग यह थे थे इस्टूरेंट इस ही अंकल वट्स यह एज एज की एंक्वाईरी छोड़ दो अपकी तो निकल पाड़ी इंग्लिश फिगर से मेरे थर्मोमेटर का पारा होने लगाए अप एंड डाउन अप एंड डाउन इसकी आइज हिरन जैसी वॉल्यूम कोईल जैसा और नेक जिराफ जैसी है तो नहीं आई है टीचर आप मुझे टीज करने यहाँ आई आइम ग्लाइडली हैपी लेकिन टुमारो ब्रदर सगाई बहुत वर्क सो नोग यू होम और कल से चुरू करें ओके तो मैं चलती हूँ एक और क्रिस्टिनिंग कल मेरे भाई का अंगेजमेंट है यू कमिंग आज आएगी अगर याज जाएगी तो यह तो आपको मिलने कलाएगी एक रेस्ट यू फिल बस्ट आपनी रेस्ट की बाद में सोचे हो बेस बोला अचा था था भायार सबको मेरा गुड रातरी मेरा शॉड ब्रदर क्रिश एंड इविनिंगेन के संध्या एक दूसरे को हार्डली लव करते हैं कमिंग संडे को इंटु मॉर्निंग सिवन अक्लॉक और फिफ्टीन मिनिट पर इन दोनों का मैरेज मादर और आए दुमधाम से करेंगे आए यू एंज्या आए कमिंग तू मिनिट्स बिनना अचे पार्टी से क्यों निलाए मी नॉट लाइग अंग्रेजूं का कल्चर और मी नॉट अल्सो लाइग चोटे-चोटे कपड़े तो आप अंडर भी नहीं पहनते हैं क्या देसी लोग तो कच्छा पहनते इसले पू आए टीचर वन मोर टॉक टू डेन टुमारो मुझे सरकल कमिंग इंसाइड राउंड राउंड चकर कमिंग पाओं पारी तो नहीं है और मैं स्पीक नहीं सकता इस शर्म से वाटरी वाटरी हो रहा हूं मैं टीचर हूं मुझसे क्या शर्माना अच्छली इस एक यंग लव स्टोरी प्राब्लम अच्छा लव प्राब्लम पहले मैं आपको लड़के की फुल फिलिंग टेलिंग जल्दी बताओ ना वो बॉइक गरल पर जान इसपर करता है उसके बिना वो जिब से रह नहीं पाता उसको बहुत शाय शाय हो रहा है लड़की को आई लवी बोलन में इतनी सी प्राब्लम आप बुजुर्ग हैं आप उन दोनों को मिलाने का काम क्यों नहीं कर देते हैं गुम्जुम्बुजुर्ग यह क्या सर आपकी गॉड़ी तो रिवर्स गयर में जा रहीए नहाँ रे नाइ टेकी टीजीू रांग जज्ज्मेंट गाड़ी रीवर्स में हो कीर में चलतो रही है क्या खाक चल रही है उसके स्थीर को तू मन्स में टीचर आउट भावी इन. भूम जूम दराम. गॉंगराब्स. ओ, हलो. एक्स्टूस में. है, वाट्स रॉंग विधू? जल तक भले ही कृष्ट एक पुब्लिक प्रोपटी रहा होगा. लेकिन इंगेजमेंट के बाद ही प्राइवेट लिमिटेड है. खूल, गुद फो यू. हेई गाइज, लिसन तू में. संध्या का ये कहना है कि वो कृष्ट से इतना प्यार करती है जितना हमें से कोई नहीं करता. तो संध्या का प्यार कितना पाउरफुल है, उसका टेस्ट कर लिया जाएं. The test is, संध्या अपने चहरे पर एक मास पहनेगी और अपने आखें बंग कर लेगी. उसके बाद सारे लड़के भी अपने चहरे पर मास पहनेंगे. उसके बाद मैं उल्टी गिंदी शुरू करूँगी. संध्या को इन लड़कों में से बिना किसी को छुए क्रिश को पहचानना है. अगर वो क्रिश के फीलिंग्स को पहचान कर उससे गले लगा लेती है, तब ही हम मालेंगी कि संध्या क्रिश को प्यार करती है. काउंटिंग गटा मोने से पहले ही मैं क्रिश को गले लगाऊंगी. 10 9 8 7 6 5 4 तुम्हें पाने के लिए मैं यम्राज से सेटलमेंट करके आया हूँ. तुम्हें आज तेरी जिंदेगी का आखरी दिन होगा। क्यों छोड़ दू अभी अभी तो पकड़ा है। आज तक मेरी थी तेरी कब से हुई। मेरी खटी अंगूर। ये लंगू तुझे मुझसे नहीं छुड़ा सकता। छुड़ाएगा। अगर ऐसा है तो उसे रिस करने बोल। पकड़ा उसे। तुम्हारी माद तुम्हारा पीछा कर रही है। बार बार पीछे मुड़ के मत देख मेरी अनारकली। तेरी नाजुक गर्दन अकर जाएगी। श्यूआएगे। ग्साएगे। भीजूएगे। भीजूएगे। ख़्यक्त अज्यूएगे। और फोड़ियों सेट पाइगर अबाद को मुड़ियों सेटार अबाद अबाद को अबाद को बाता दिदू कितना आफ रहा है अस्तम है क्या अवे कच्छ्वे रेस तो कितना प्यार के बारे में बहुत सुना था तुझसे प्यार किया साहला प्यार का नशाई उतर गया तुमारा डाका क्रिश से भीड़ा था फर्क नए परता मुझसे प्यार तू नहीं करती दी इससे भी कोई फर्क नएपरता पर अपने एक ही बात से मतलब हम दोनों को फिर से जनम लेना पड़ेगा मुझे तुम से मिलने के लिए 25 साल वेट करना पड़ेगा वेट करके क्या फायदा ताकि तुम मुझे फिर से धोका दे सके तू पहली लड़की थी जिसे मैंने दिल से प्यार किया था यहां मैं तुझे अपनी बातों में मंदर से भी क्रिश के साथ भागने की मेरी पूरी प्लानिंग थी लेकिन तुम वहां भी आटपके तुम्हारी किस्मत अच्छी है कि ट्रेन में गोली लगने के बाद भी तुम बच गए तुम्हें मैंने धोखा दिया अपने प्यार के लिए अपने प्यार के लिए लिए हमारा मिलन तो अब हो कर रहेगा गलत फैमिए तुम्हारी प्यार में कौन किसके लिए बनाए ये तो तक्दिर बनाने वाले के अलावा कोई नहीं जानता ये लवने अट्रेक्शन है नहीं प्यार तुम क्या जानों प्यार क्या होता है पता है अगर पता होता तो मेरे प्य प्यार का गला घुटना प्यार नहीं प्यार तो कुर्बानी का दूसरा नाम है जिस दिन तुम्हारा दिल तुमसे कहे कि तुमने मुझे धोका दिया उस दिन तुम प्यार का मतलब चानूगी करेश और मेरी शादी हो जाएगी उसके बाद क्या करोगे तुम सपने चाय कोई आंडू-पांडू देख ले दुल्हा तो मैं ही बनोंगा इंपॉसिबल संध्या तुम्हें अफसोस होगा कि तुमने एक हीरे जैसे लड़के को ठुकराया जब तुम्हारी सांसे तेज चलने लगेगा तब तुम्हें प्यार का एसास होगा और उस वक्त तुम मेरी बहुं में आने के लिए तरबोगी अज़ा वार्जा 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 तुम्हारी इंग्लिश वेर गॉन तुम तो बहुत बोल रहे थे डूइट पर डॉन्ट डाए बन साइड लवर ही अपनी गल्फेंड की मैरेज में मंडप लगाते हैं निकल गई ना आशिकी लवीज रिस्की अवे इंग्लिश डिक्शनरी पंगे लगा तो चीर के रख दूँगा तुझ जैसा डॉन क्या जाने की प्यार क्या होता है गिव लगाम यूर टंग मुझे बाशन गिविंग तुनी एशिया में राज करने का मेरा प्लाइन फ्लाप किया यहां आकर मेरे और मेरे भाई की इंसल्ट की अब तो बिल्कुल जिन्दा नहीं लिविंग काट दरोप सूजी ओडर माइफ भालॉफ तेरा भाई कितनी भी कोशिश कर ले संध्या मेरी है मेरी रहेगी सलीम मैं एनिमी को खुद वेपन दे के फाइटिंग इसलिए तुझे एक और चांस गिविंग लेकिन बाइचांस कुछ घडबड हुई तो संध्या के हाट में तुमने प्यार जगा दिया तो तुमारी शादी में मैं ड्रमिंग बजाओंगा यह आप क्या किरें भाया और अगर नहीं जगा पाये तो तुमारी खटिया स्टेंडेंग अजया अजया अच्छा एसा क्या तुम्हें लगता है कि यह मैरे बीच का कनेक है इसे बाहर निकाल कर कनेक्शन कट करने के लिए फैंक देती हूं अब खुश संध्या यह तुमने जा तुझे एक चांस मोर दिया सलीम किसी चांस का महताज नहीं मैं खुद अपने किसमत लिखता हूं अच्छा आपके साथ आए नॉट गेट बेटर बट इंग्लिश गेट बेटर इंसे मिली है यह लो कौन है आपकी होने वाली बहुके रिष्तेदार है फर्स टाइम यूव एक्सपोल धोशी आरी है पगार बढ़ाओगे नेक्स्ट येर अब संध्या की शादी आनात हो जै ये लोग उसका कन्यादान करेंगे शादी होने तक इनकी खातिरदारी करो आप पिपल को कोई प्रब्लम हो तो वो बूम जूम धुडूम मैं का चेला बन जाता हूं सर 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 मुझे भी आपकी तरह बनना है मुझे भी अपने गांग में भड़ती कर लो ना तरह मेरी नौक की खत्रे में है पोजिशन जैसा आप संचो सर सर तीचर आ गई है तीचर दुम्रपान निशेद है यले पकड़ तीचर तीचर के साफ्ट हैंड्स में हार्ड वाली चड़ी है गुड मार्निंग टीचर गुड मार्निंग प्रीज फ्रीज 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 से शुरू करेंगे मतलब टॉप से ए पॉर एक फ़र्टी से वन अब बी फॉर बॉंग सी फॉर चोटा बॉंग इटियाट अगर तुमने गन बंदूग की दुबारा बात की ना तो मैं चड़ी से पिटाई करूंगी टीचर तुम्हें ट्यूशन देखे बहुत बड़ी कल्दी की लगता है मैं किसी टेरोरिस्ट को पढ़ाने आई हूं इस टीवीडी में इंग्लिश बोलने के सारे तरीके हैं समझें इसमें से तुमने एक पी सीख लिया तो इंग्लिश आ जाएगी टीटीटीचर क्या सेर मार्केट में नाम खराब हो जाएगा अगर लोगों को पता चल गया कि वह आपको एडिएट बोलके गई चंकी शीज आवर टीचर इफ आई गिविंग इजट तभी तो टीचर रिटर्निंग महबद गिविंग एंड टेकिंग तुने संध्या को चैलेंज तो कर दिया तुझे लगता है यह जीट पाएगा भाई चैलेंज देकर यहां लट्ट्टू घुमा रहे हो दो दिन तो वैसे ही वेस्ट हो गई सलीम तु संध्या को भूल मुझे तुम पर भरोसा है मगर उस संध्या पर बिल्कुल नहीं इंसान पर भरोसा नहीं दिल पर करना सीखो क्योंकि दिल ही है जो हमेशा सच बोलता है प्यार की पहली घंटी लगता है उसका पत्थर जैसा दिल पिघलना शुरू हो गया तड़ी पार हो गये हो क्या जोश में आके जो तुमने चैलेंज किया था उसका क्या हुआ उस चैलेंज से तुमने गिव अप कर लिया तुम्हें पता है मुझी क्या लग रहा है कि ओजो के यहां है कली उसके पास आने के लिए मचल रही है तुम्हारी थमी होई सांसे तुम्हारी पेचैनी बता रही है तुम्हारी जिंदेगी में दो दिनों में गहरा सन्नाटा चा गया है इसलिए तुमने मेरी रिंग टून बजाई ना जाने मान ये सलिम तुम्हें दिवार में नहीं चुनवाएगा नार कले मुझे उस बेवकोफ जाहिल को फोन ही नहीं करना चाहिए था समझता क्या है वो खुद को उसे सबक सिखाऊंगी कैट मतलब मैं आओं डी ओजी डॉग मतलब भो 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 यू अक्सर से शब्द बनाना टीचिंग और मी शब्दों को भाव में प्रकट करेंग तो क्या मैं भी चड़ी से अपना भाव प्रकट करूँ चड़ी से नहीं है प्यार से चिमिट कट यह दरा कर पढ़ाने पढ़ाना है तो हातों में हाट डाल कर पढ़ाए अब एक कर्दू ममी बाबा ने यहीं सिखाया बच्चे की बाद एक्सेप्ट कर लो और इसका दिल रख लो प्लीज इसका नहीं तो मेरा दिल रख लो तो मैंसे नहीं सुधरोगे तुम्हें सुधार ना पड़ेगा चलो ह तो हैंड क्या चीज़ है टीचर कहो तो हार्ट देदू जर कमरे से बाहर चाहिए बैले स्टिक खाना देन गुइंग बात में खा लेना थंडी नहीं होने वाली आप बाहर चलिए मैं समझाता हूं बाहर चलिए ना से बाहर क्यों गिया अब भी इतने नाद है अन्याड ना सरव लेकिन वहा क्या वारेकिन बंद करो और अंदर आखर टीचर का ब्लाउस बंद दो मैं बांदू सुरी तु रूंख आयगोँ यह अनदर का मामला ये बाहर ना निकले दूपानी कर दो तेलर की दुगान में असिस्टन्त है क्या तेलर की दुगान में असिस्टन्त है क्या इडियेट हो तुम चंकी बोले तो बांद ना सीख्या चंकी अब अगला लेशन किसी ने सची का है खेलोगे कुदोगे होगे खराब पड़ोगे लिखोगे बनोगे नभाब तेरा प्रॉब्लम क्या है मिलना चाहिए बस डबल मिलेगा है क्रिश यह बैचलर पार्टी तुम ट्रेन में क्यों मना रहे हो मैं और संधिया पहली बार इसी ट्रेन में मिले थे जब मैंने जप्पी और पप्पी लेनी चाहिए तब स्टेशन आ गया और यह उतर कर चलीगी लेकिन आज कोई स्टेशन आने का चांस नहीं है मेरी अनार कली किसी और की जप्पी लेने चली हाई हाँ है हुआ है है लाइव की फर्फ जप्पी फिर्णी प्रेमे कल्दी कल्दी बील्म नी दूब रेकल्दी कल्दी चाहुआ रुक यूंगी वो देख रहा है कौन सलीम हां तो क्या फरक पड़ता है, इस ट्रेन में बैठे हुए सभी लोग तो देख रहे हैं हमें, उनसे तो तुम्हें कोई प्रॉब्लम नहीं है, और वो क्या MMS बना रहा हैं, उसे इग्नोर करो और मुझे छपी दो, नहीं क्रेश, मैं कन्फ्यूज हूँ, क्या कहा तुमने, फ मुझसे डिस्टब होगी, उतना ही ज्यादा मेरे करीब आओगी, कल मैं तुमसे दूर था तो तुम बीचैन थी, आज मैं तुम्हारे इतने करीब हूँ, तो सोच रही हो, कि तुम जो कर रही हो, वो सही है, या जो करने वाली हो, वो सही है, या जो करने वाली हो, वो सही है जुए पेदाव लगा लड़की भी नहीं इसके भेजे के बाटले में कॉन्फिडंस का गैस भर गया है मुझे लीक करना इच पड़ेगा तेंक यू एंजल मेरी खाथिर तुमने इतना बड़ा रिस्क लिया लैन के मताबिक तुम ओजो को ट्यूशन दे रही हो दोस्ती में शुक्रिया नहीं बोलते सरी नाटक करते करते उससे अपना दिल मत दे देना कोशिश करूंगी टीचर आपकी याद आ रही है आपकी याद सॉलेडे भावी आ गई टीचर मेरा फ्यूचर हुँ अपnat मैं यही बताने आई हूँ मुझे लड़के वाले देखने आए था क्या हुआप है इस सारी दाल जल गए मगर मैरेश करने का निकम मत होड़ कहाँ से आपके में माइन ड में हाट में वैसे आपने अब तक शादी क्यों नहीं की वो इसलिए विकॉज कैसे बताओं अब बता भी दीजिए नहीं तो आपके मरदांगी पर यह शक करने लगेगी टीचर मैं अब तक इसलिए सिंगल रह गया क्योंकि शॉटेज में मेरे साथ ट्रैजडी हुई थी बेंडी बाजार में जब मैं किड था तब मेरा नाम राज था एक दिन एक मैट गर्ल आई हमारे नेबर के घर पर समर वेकेशन में उसका नाम था सिम्रन उस वेकेशन में राज ने सिम्रन के साथ पूरी सेटिंग कर ली कि तभी कहानी में टर्न आ गया सिम्रन के मोगैंबो ख के साथ प्लैटफरम तक तो आई पर चलती ट्रेन में चड़ने की उसकी हिम्मत नहीं हुई आपकी कानी में इतना दर्द है कि मेरे सिर में दर्द हो गया और बादल फटे और आंसू निकला आए आपकी आखों में क्राएं तुम्हें चेहरा याद नहीं आएं मतलब तुम नाला सुपारा से हो हां राज मैं नाला सुपारा वाली सिम्रन पापा ने उस दिन हाथ तो छोड़ा लेकिन तब तक ट्रेन जा चुकी थी मैं तुम्हारे इंतजार में पीछे टर्न करके देखती गर्दन में मोच आ गई पर तुम कहीं नहीं दिखे मैं घर से भाग गए नहीं पता था कि कहां जा रही हूं मेरा घर छूट गया और तुम भी पीछे छूट गए मेरे पास तुम्हारी दी हुए गुडिया थी उसी गुडिया को देखके मैं तुम्हें याद करती थी मैं पही श्म्रन हू राज हुए फ्लाव को walls सिंव ईस सेम है मकर मेरी स्टॉरी में कपडे की गुडिया नहीं Themeρε थी ऋसे छोड़ो और इसे इस से बख़़ो नहीं तो यहाथ से निकल जाएगी संव्ध्यी पर मैंने तो अंधरे मैं आखसे निकल जायाई था तो अन्देरे मे यह सब कुछ मुझे एक सबनी जैसा लग रहा है कभी नहीं सोजा था हम दुबारा मिलेंगे मगर मेरा सिख्थ सेंस वस टेलिंग माइखोपड़ी की हम एक नएक दिन जरूर मिलेंगे राज और सिमरन का मिलन हो ही गया राजू बूम जूम दुड़म यह पार्डी इस ब्यूर्फुल लेडी की नाम संध्या, मेरी मंगेतर बूली शुरू होती है कि हम एक दूसरे के होने वाले हैं तो इसी खुशी में आज मैं संध्या की बैचलर किस की निलामी करूंगा वाव, ता इस ग्रीट आइडिया तो देखते हैं वो खुशकिसमत कौन है जो मेरी मंगेतर की बैचलर किस लेगा बूली शुरू होती है पात्सो डॉलर से ताउजन डॉलर्स, दू थाउजन फाइफ हंड़र्ड पाइफ थाउजन डॉलर्स भर्हो स्देट को देजन, के बाद Chhyboda वेट उर्ट रो वेट्व और एंटरेंडमेंग टैस काटने के बाद फाइफ थाजन डॉलर्स सालीम, वेगणी शादी में तू दिवाना मत बन मेरे बोली के आगे तेरी बोलती बंद हो जाएगी दस हजार डॉलर्स मेरे बोली 15,000 डॉलर्स 25,000 डॉलर्स 50,000 डॉलर्स 75,000 डॉलर्स 1,000,000 1,25,000 तुम आगे बोली मत बढ़ाओ वर क्यों? क्योंकि इसके पास देने के लिए कुछ हो गाई नहीं लुक्खा है साला ओके गाइज सलीम इजदल्ला की गाये जो मेरे फ्यांसे की आखरी बैचलर किस लेगा गिव किस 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 तू या लवब बोई पहले रोकड़ा बेटा शोरूम में गाड़ी खरीदने से पहले टेस्ट ड्राइव किया करते हैं पैसा बाद में देते हैं यह और राइट लेकिन यह निलामी निलामी हो या सेल एक बार आइटम देखने के बाद इच पैसा देता है यह सलीम संध्या को तो तुम पहले ही देख चुके हो हां पर कभी उसे चूम कर नहीं देखा वान मिनिट किस दे दे यह मैं निलामी में नहीं खरेदी यह तो वो तीसरी चुमी थी जो मुझ़ पर उधार रह गई थी अब तो तू मान ती होना कि हम दोनों एक दूसरे के लिये बनिया हैं मेरी अनार कली यह मेरी साश से अब तुम्हारे साशों में गुल गई हैं अब इस बंधन को दुनिया की कोई भी ताकत नहीं तोर सकते। एक है मैं और तू, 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 तू.. प्रॉ.. हुम.. टेस्सट ड्राइब फो गया ना अब पैसा नेकाल चल.. वू.. नहीं है मेरे पास.. ह्ये.. साले इंडियन जहां प्री का मिला चोंच लडाना शुरू कोई कल्चर इनी कल्चर शाणे किस कल्चर की बात कर रहा है तो यहां खुले में तिरह कल्चर भी खुल गया अबस इस साले मंगेतर के किस निलाम करता है भरे मैदान में उसकी बहिज़ जती करने को कल्चर कहता है हरे भारतिय संस्कृति में पती पत्नी एक दुसरे के दिलों में बसते है शादी पवित्र बंधन है जिसे तुम जैसे मौडरन लोगों ने अपने शौक और मौज मस्ती के लिए दुनिया के सामने निलाम कर दिया है जिस तरह की घिनानी हरकत तुम लोग करते हो छोटे कपड़े पहनते हो बदन की नुमाहिश करते हो ये हमारा कल्चर नहीं है आज कल के लड़कियों की प्रेफरेंसिस क्या क्या है लड़के के पास कितना बैंक बैलेंस है, कितनी कारिया है, कितने बंगले है लड़की सर उठा कर तभी जीती है जब उसके आत्मसमान के रक्षा उसका पती करता है वेस्टरन कल्चर में मदर्स डे, फादर्स डे तुम लोग मनाते तो हो बस इसी एक दिन तुम उन्हें याद करते हो मगर हमारे लिए हर दिन मदर्स डे और फादर्स डे है हम अपने माबाप की सिवा करके गर्व मैसुस करते है पर्देश में रहने के बाद भी अपने देश की संस्कृती मैं तो नहीं भूला अफसोस तुम भूल गई तुम्हारा परिवार्द भारत्य संस्कृति की जीती जाकती मिसाल है जिन्होंने तुम्हें चलना सिखाया उन्ही को तुमने खंजर होगा जो आलाद अपने माबाप की नहीं हो सकती वो दुनियों में किसी की नहीं हो सकती तुम्हें ये मुबारा किसे तुम, तुम तुम्हेरे नफरत के लाएप भी नहीं हो गुद्बाइ संध्या सली, संध्या आई है क्या कहाँ? हाँ थपड़ मारकर तुम मुझ पर अपना हग जताने आई हो आज तुम सुनोगे और मैं कहूंगी तुमने प्यार किया, मैंने भी प्यार किया तुम्हारे प्यार में बहुत कशिश है जब तुम यहां मेरे पीछे आये थे, मुझे लगा था तुम कुछ नहीं कर पाओगे लेकिन तुम्हारी बज़े से, मैं अपने प्यार से दूर हो रही हूँ, फर्स टाइम मैं तुम से हार रही हूँ अगर तुम वागई मुझे सच्चा प्यार करते हो तुम मुझे छोड़कर चले जाओ प्लीज, संधिया, जिससे प्यार करो, उसे हासिल कर लेना ही सच्चा प्यार नहीं होता, बल्कि अपने प्यार के लिए अपनी चाहत को कुर्बान कर देना ही सच्चा प्यार होता है अब धीरे धीरे सच्चे प्यार का एसास तुम्हें भी होने लगा है लेकिन तुम्हारा एगो तुम्हारे दिल से बढ़ा है तुम उझसे कहने ही पाऊगी इसलिए मैं जा रहा हूँ संध्या बेटा तुम्हारे ले एक गिफ्ट आया है तुम्हें एक छोटा सा गिफ्ट पेज रहा हूँ लेकिन यो कोई मामुली गिफ्ट नहीं है इसमें तुम्हारी छोटी सी याद कैद है जिसकी वचे से तुम हमेशा मेरे पास रहती थी एक्स्कूस में इस नीव अराइवर? तुम्हें तुम्हें उस दिन ये छोड़ दिया था तो मैंने खरीद लिया दिन रात तुम्हारी ही क्लिप देखते रहता था सोचा था फर्स्ट वैलंडाइन पर पुम्हें ये कैमरा किफ्ट करूंगा बैट लग हब ये मेरे किसी काम काने टेक एर अल थे बेस्ट स्विजर लैंड की सबसे खूब सूरज जगह है स्विजर लैंड में हर एक का सपना होता है कि वो यहां शादी करे यहां की गई शादी के जोड़ों का बंधन साथ जन्मों का होता है यही खासियते शांदार पैलेस की है अब मैं अपनी शादी में होने वाले इंतजाम की छोटी सी जलक दिखाता हूँ कल इस लॉन में जिसकी पिछे एब्स की पहाड़ियां हैं दुनिया की बड़ी-बड़ी हस्तियां आकर यहां जमा होंगी और हमारी शादी में हमें बधाईयां देंगी यहां पर होगी electronic मीडिया, print मीडिया, दुनिया भर में हम headline पर होंगे दुनिया भर के बड़े-बड़े musicians यहां पर romantic धुन बजाएंगे एक और surprise है, इंडिया से आए पंडित लोग यहां पर मंत्र पार्ट करेंगे अभी से सपनों में खो गई क्या? हलो, संधिया? सलीम, सलीम, साले ने जीना हराम कर दिया है देखो, जिस तरह गलती करने पर बच्चों को माफ कर दिया जाता है इसी तरह अपनी गलती समझ कर उसे भूल जाओ उसका नाम दुबारा तुम्हारे लप पन नहीं आना चाहिए निकाल भेंगो उसे जब चूली ने मुझे कले लगाया तब तुम्हे जलन हो रही थी लेकिन आजकर मुझे ऐसा लगता है कि तुम बिलकुल बदल गई हो ऐसा लगता है तुम्हें मेरी कोई फिकरी नहीं है तुम मुझे निकले क्यों कर रही हो? आई यू कन्फियूस्ट? अपने प्यार पर कॉन्फिड़न्स होना चाहिए, तुम तो कन्फ्यूज लगती हो, बीवी. तुम पदल गई हो, संध्या. इंडियन कल्चर और सलीम तुम पर पूरी तरह से हावी हो गया है. तुम्हें देखकर ऐसा लगता है, कि तुम्हारे दिल में अब मेरे लिए कोई प्यार नहीं रहा. जिन्देगी में जिससे प्यार करो, उसे हासिल कर लेना ही सच्छा प्यार नहीं होता. बल्कि अपने प्यार के लिए अपनी चाहत को कुर्बान कर देना ही सच्चा प्यार होता है I can't live without you Sandhya, I need you, I love you No, no, no किसका मेसेज है Sandhya का SMS किया है कि मुझसे मिलना चाहती है लेकिन अब मिलकर क्या फाइदा लेकिन यार एक बार तो मिलने का हग बनता है हाँ यार एक बार तो मिल ले हाँ सलीम भाया तुम्हारे चेरे पर 1230 भाया, Sandhya ने मुझे धोका दिया है वो सलीम के साथ भाग गए पॉसर, पॉसर, पॉसर सलीम सलीम, सलीम, सलीम कृष, वरी नौट संदा के साथ तुमारे मैरिज़े जरूर होगी वर सलीम को दिया हुआ वादा ओजो ने अपनी मा से प्रामिस किया था कि वो दूसरों से किया हुआ वादा ब्रेक करेगा और मा से किया हुआ वादा कभी ब्रेक नहीं तुमने मुझसे एक मिनट मांगा था उसमें से दस सेकेंड हो चुके हैं सलीम तुमने पूछा था ना सच्चा प्यार किसे कहते हैं मुझे इसका जवाब मिल गया तुमने बिलकुल सही कहा था लाव इस पावरफुल यह तो जादू हो गया मैं तुमसे प्यार कर बैठी आई लव यू आई लव यू आई लव यू आई लव यू तुम अपने इशारों पर हजारों लड़कों को नचा सकती हो पर यह चोट खाया आशिक अब तुमारे जहांसे में नहीं आने वाला यूटन मार लो अनार कली मैं चाहता था कि तुम्हें पता चले कि सच्चा प्यार क्या होता है तडपना क्या होता है प्यार में धोका खाने के बाद किसी प्यार करने वाले का दर्थ क्या होता है तुम्हें पता चले वो दर्थ मैंने सहाए अब वही प्यार का दर्थ तुम भी से होगी तुम्हें सर से बाव तक दड़ पाएगा प्लीज मुझे से बाते मत करो तुम से आई लव यू कहने के बाद मुझे लगा कि मैं मैंने आस्मान चू लिया मैंने तुम्हें कितनी चोट पहुंचाई थी इसका ऐसास मुझे नहीं था पर अब मैं तुम्हारा दर्स समझती हू जूटे आसू बहाना और दिल तोड़ने के लावा तुम्हें कुछ नहीं आता जो चाहें सजा दो लेकिन मुझे माफ कर दो सलीम माफी मांगनी है तो जाकर अपनी फैमिली से मांगो हरे उनकी वजह से ही तो मुझ जैसे अनाहत को पता चला कि माबाप का प्यार क्या होता ह है पर तुम अपनी फैमिली को ठुक रहा कर उन्हें धोका देकर यहां भाग कर चली है मुझसे प्यार करती हो ना तो मेरे साथ इंडिया चलो और उनसे हाथ जोड़कर माफी मांगो है ही मत अरे जगिया तुम्हारी होने वाली बहू और उसका रिष्तिदार दोनों खायब मुन्ना उर्फ सलीम ओजो उर्फ किंग संध्या को इंडिया ले जा रहा हूं और साथ में तुमारी टीचर को भी है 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 तु मेरे प्यार को मुझे डिवाइडिंग मैं तुझे डिवाइडिंग तुझे भी तो बता चले अपने महभूबा से दूर रहने के दड़ब क्या होती है ओजो को तुम नहीं अंडिस्टेंड इंडिया आकर संध्या और टीचर को ले जाओंगा और तुम सब को अल्टुगेदर ऊपर पहुचाओंगा तो आँ मैं कमिंग आना कमिंग और एक पंगा होई जाए वेल्कम तो इंडिया हमें यहां के लाए हो हमें यहां के लाए हो क्या बात है सलेल सही मौके पर आये हो मैं यहां तेरी पकवास सुनने नहीं आया हूँ मैं यहां संध्या की फैमिली को छुडाने आया हूँ यह सब मेरी वज़े से हो रहा है डाल मुझे माफ कर दीजिए उनने इतनी बड़ी गलती की है कि तुम्हें भगवान भी माफ नहीं करेगा इसा मत कही है डाल पहले माबाप डरते थे कि अगर उनके यहां बेटी पैदा हो गई तो शादी में दहच कहां से देंगे अब वो इस डर में जीते हैं कि कहीं बेटी बड़ी होकर किसी के साथ भाग न जाए बाइया माफ कर दीजिए बाइया हमारे बच्ची को अपने कीये पर पच्चतावा हो रहा है इसे माफ कर दीजिए ना इन सब को यहां से जाने दें रुक रे सबको ऊपर जाने दूगा एक एक करके इतने आदमियों से तेरा बचना ना मुमकिन है इसलिए उस फैमिली को बचाने का सपना छोड़ दे और खुद बचके निकल जा उन्हें बचाने के लिए मेरी जान भी चलीगे तो परवा नहीं लेकिन उससे पहले तुम सब का सफाया करना ज़रूरी है एक तुप सिंग मा का तुप बचाँ ठाज़ को भी आजा नहें नहाँ पूप ऊसू उसो ॉसो जाए एक फाइटर किसी पर पीछे से वार नहीं करता फ्रेंड से करता है साला डायलोग तो जैसे मा की कोक से सिक्क्या था औरे माजी गल्ती हो गई करेश अब ही जलीम को तो हम बाद में मारेंगे मगर यह मैड मैन है कौन संध्या की फैमली का खांदानी दुश्मन है नाम है तोप सिंग कnın देख स्षप पीजा की के तो हम टुश्मन है करते हम उल्ती है करते है यह बढाद की करते हम उल्ती है तुछ कर देख रहा हैं तेरी टीचर हो संदय उनके कब्से में हैं जा उन्हें चुड़ा कर लेकर आ आई तो सोब्सानिया हूं। आपनानाघ। अमैं स्लेवाड की को धाल बनाता है? यह तिरी मशल्की स्पॉपुर्व गोव झाल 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 नहीं सलीम मेरे बात गौर से लिसन करो तुम यहां कर मुन्ना बन गए हो दुबारा सलीम मत बनो जग्या यह तु क्या कह रहा है माँ बी साइलेंसर मी स्पिकिंग मैंने आपसे प्रामिस किया था कि कभी दूसरों से किया प्रामिस पुरा नहीं करूंगा मगर मदर श्री सलीम को भी मैंने टंग दी थी उसे कैसे ब्रेक करूं क्रिश ट्राय करोगे तो तुम्हें हजारों लड़कियां इजीली गेटिंग मगर सलीम ने वन एन ओनली वन लड़की से वन ही टाइम मोबत की है संध्या के नेवर पर भी इसने उसके दिल में प्यार की केंडल जलाई है भाई ये डॉन गिरी छोड़के आप फिल्मों में डायलोग की नहीं लिखते हैं बहुत कमाई होगी साड़ी माजी राम प्रसाजी आपकी बेटी को मिस्टिक का रिटिक सलीम ने करवाया है मुझे भी सच्चा प्यार सिखाया पहले तो सिर्फ मेरे पास मा थी मगर अभी ऐसा लग रहा है कि मैं भी एक जॉइंट फैमिली का स्पेर पार्ट हूँ कि संध्या कि इविनिंग इस यूर्स कि मैं तो करेक्ट इंगलिश बोल गया टीचर सलीम मुझे इनके हाल पर बहुत तरस आ रहा है मैं सच बता देती हूं राज टीचर मुझे तुम्हे आज एक नया वर्ड सिखाना है तो यार अगर नहीं सीख पाया तो टीचर मुझे सब के सामने मुर्गा तो नहीं बना देगी इस टीचर पर इस पर जल्दी सीख लेना जी टीचर आ लव यू वन्स पिकॉक पर इस घर के होने वाले जमाई से मुझे क्लारिफिकेशन चाहिए कैसा क्लारिफिकेशन ओ ये कि तुम संध्या के इंडोर और आउटओर खर्चे को कैसे मैनेज करोगे सुभे स्टेशन पर जूते पॉलिश करूंगा शाम को नुकड़ पर केले का ठेला लगाऊंगा